वेलकम बैक तो आप चैनल सिल्पी कुकिंग एलाफ स्टायल और आज में कराने वाली हो आपको अपना हाउस टूर यह एक टूब एच के रेंटेड अपार्टमेंट है और यह पूने में है तो आज में आपको इसी का टूर कराने वाली हो अपने घर का तो आए फड़ा-फड से देखे तो यह है फ्रंट डोर जहां से हांब एंडर करते है घर में फ्रंट डोर ओप्न करते ही आती हमे यह तो यह बिल्कु cud ब्लैंक थे इसके लिए मैंने यह स्टिकर लगाया है जिससे की वॉल बहुत अच्छी दिखे क्योंकि फ्रंट डोर खोलती है यह वॉली दिखती है और इसके बगल में जो आप कर्टेन लगावा देख रहे हैं वो मेरा किचन है तो फ्रंट डोर ओपेन होती ही किचन आता है इसके लिए मैंने यहां पे कर्टेन लगाया है तो अभी मैं आपको सबसे पहले लिविंग रूम दिखा रहे हूं तो यह मेरे लिविंग रूम का एक एरिया है जिदर मैंने सोफे लगाया है तो यह कुछ इस तरह से दिखता है और कर्टेन के बाद यहां पर एक बालकनी हुई है यह सेकेंड एरिया जहां पर मैंने फ्लोर सेटिंग का अरेज्मेंट का रखा है वैसी यह डाइनिंग टेबल का इसपेस है लेकिन अभी मुझे उसका कोई यूज नहीं लगता इसके वैसे मैंने जो जगह था उसको प्रॉपर यूज करते वे एक फ्लोर सेटिंग अ यहां पर एक डोर्मेट के उपर मैंने रखा हुआ है प्लांट और यहां पर मैंने पाम लगाया है इस पर लगाई है मैंने लाइटिंग तो यह बहुत ही अच्छा दिखता है तो यह पूरा कुछ इस तरह से दिखता है और वाल के ऊपर जो कारपीट के ऊपर वाल है उस पर मैंने लगाया है 10 फोटो फ्रेम का एक सेट है जो कुछ इस तरह से पूरा दिखता है ये वॉल भी पुरी खाली थी तो मैंने यहां पर एक बहुत ही अच्छा सा स्ट्रिक का रिस्ट्रिक किया है ये भी मैंने ऑनलाइन ही पर्चिस किया है और एक कॉर्नर में रखा है मैंने पूचा मंदिर तो ये पूरा कुछ इस तरह से व्यू दिखता है और फ्रंट डूर के बैक में मैंने यहां पर एक सूरेक लगा रखा है और यहां पर मैंने आर्टिफिसेल फ्लावर प्लान्ट रखा हुआ है और यह है फ्रंट से सोफे का लुक और यहां पर मैंने बीच में सेंटर टेबल और एक लखी ममू लगा रखा है और सोफे के ठीक बगल में जो मैंने इस टोरेज लगा रखा है उस पर रखा है मैंने कुछ आर्टिफिसेल प्लांट और यह मैंने बॉटल में लगा रखा है तो अभी मैं आपको सेंटर टेबल के उपर रख वे एक ब्लैक ट्री में और कलर्फुल पेबल्स डाल के मैंने यहां पर लखी बैम्बू रखा है जो देखने में बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है तो यह पूरा आप लुक देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है और सोफे के ठीक ओपर मैंने एक बर्ड का स्टीकर लगा रखा है पूरी खाली वॉल थी तो इस्टीकर लगाने से पूरी वॉल का लुक ही चेंज हो जाता है और सोफे के ठीक सामने मैंने टीवी लगा रखा है और अभी मैं आपको बालकनी की तरफ ले चलती हूँ तो कर्टेन के ठीक बात ही बालकनी आती है तो यह है मेरी बालकनी जहांपर मैंने कुछ प्लांट्स लगा रखे हैं और यह पूरा इस्पेस है तो यहांपर भी मैं कभी-कभी इस तरफ से अरेंजमेंट करके फ्लोर पे बैठने के लिए बना लेती हूँ तो अभी मैं आपको बालकनी के पास से अपने पूरा लिविंग रूम दिखा रही हूँ सारी बड़ी लाइट ओफ करके मैं आपको अपना लिविंग रूम दिखा रही हूँ तो यहां पर मैंने कुछ बहुत ज़्यादा नहीं किया ड़ कुछ इस तरह से मैंने किया एक तरफ मैंने बीड रखा है डबल और एक तरफ ऽे पेले सऻ ही था मेरे पास इसलिमे अने रखा हुआ है और एक तरफ रखा हुआ है मैंने स्टदी टेवल तो यह single bed double एक तरफ मैंने study table और chair लगा रखा है और एक छोटा सा photo frame रखा हुआ है मैंने तो बस बहुत ज्यादा नहीं है कुछ इस तरह से है यह room इस room के ठीक सामने यह washroom है जो आपको दरवाजा दिख रहा है वो washroom का दरवाजा है तो आप चलते हैं master bedroom की तरफ तो यह master bedroom का washroom है और इधर लगाए हुआ है मैंने एक sticker तो यह ठीक room में enter होते हैं आपको यह sticker दिखेगा फाली वाल पर ही मैंने यहाँ पर दो almira रखे हुए है और यह है बेट तो फ्रांट से कुछ इस तरह से दिखता है इसे मैंने light से decorate किया है तो यह जो पूरा look है इसका यह कुछ इस तरह से है तो इधर आपको curtain दिख रहा है और curtain के ठीक बागल पर मैंने bedside table रखा हुआ है और उसके ऊपर एक lamp लगाया हुआ है इस तरह के lamp मुझे बहुत पसंद है तो यहाँ पर मैंने बहुत छोड़ा सा bedside table रखा हुआ है और इसमें बस आसी कुछ जरूरी समान रखे हुए है इस तरह से यह टेबल मैंने आफ लाइन ही लिया था लेकिन आपको अनलाइन भी बहुत सादा अच्छे अच्छी वाराइटी मिल जाएंगी यह आपको 600-700 के अंदर आ जाएगा और बेट के दोनों साइड मैंने इस तरह से मैट रखा है कर्टेन और इसका सेम कलर है बेट के ऊपर मैंने सादी की फोटो का कोलेस बनाकर फ्रेम कराया है और इसे मैंने लाइट से डेकोरेट किया है ऐसे फेरे लाइट से डेकोरेट करने के बाद बहुत ही सुन्दर लगता है कभी-कभी आपको बस कम लाइट चाहिए होती है तो सिर्फ यह लाइट जलाएं बहुत ही अच्छा लगता है बहुत ही अच्छी रॉसनी भी आती है और बहुत ही अच्छा लुक आता है कमरे का यहाँ पर मैंने एक छोटा फ्रेम और एक छोटा सा टेडी लटकाया हुआ है और यहाँ बेट पर मैंने सिर्फ दो कुसन और एक स्माइली रखा हुआ है और यह है मास्टर बेट रूम का दर्वाजा जहां से हमने एंटर किया था और अब हम करते हैं किचन टूर तो यह है मेरा पूरा किचन तो पूरा किचन कुछ इस तरह से दिखता है तो जो मेरा किचन है वो एक नॉन मॉडिलर किचन है तो यहाँ पर स्टोरियस की बहुत कमी है तो मैंने अपनी सारी चीजों को कुछ इस तरह से अर्गनाईस किया है तो किचन के किचन जो पुरा फृरंड से कुछ इस तरह से दिखता हैं तो किचन के एक साइड मैंने ये दो तरह के इस्टेंड लगा रखें तो एक पर मैं रखती हूं ग्रॉसरे और दूसरे पर रहती हूं रखते हूं रखती हूं अपनी Nou आाया तो रोज के सारे समान इस तरह से स्टेंड पे एक दम अच्छी तरह से आ जाते हैं तो ये स्टेंड मेरे लिए काफी यूसफुल है देख सकते हैं आप एक स्टेंड पे कितने सारी यूटेंसिल्स आ गया है सारी रोज के बरतन आपके ये सिर्फ एक ही स्रेंड पर आजाते हैं और यह मेरी सारी ग्रोसरी जो मैं रोज यूज गरते हूः वो सारी ग्रोसरी इस पर आजाती है बहुत ही बड़ा स्टेंड है तो मैंने कुछ इस तरह से अर्गनाइज किया है और एक तरफ रखा हुआ है मैंने फ्रीज उसके उपर रक्षे वे दो कप्स और इस तरह से मैंने फ्रीज को रखा हुआ है में ने not करना था अपूरा यह मैंने स्ट्रिक्टरणी वाले होग नब से लगा उआ है जो ि करते हो तो से फूरा कुछ को इस तरह से दिछता है मैंने यह अका पिस्टार्ण में लगा माइक्रोवेव रखा हुआ है उसके बगल में मैंने राइस कूकर मिक्सर घड़ा और यहां पर मैंने मसाले का स्टेंड लगा रखा है तो यह सारे स्टेंड में लगाने से चीजे अच्छी भी दिखती हो और अर्गनाइज वे में रिखती है इसलिए मैं इन सारे स्टेंड का यूज करती हूँ इसमें बहुत सारे समान भी आजाते हैं आप देख सकते कितने सारी तरह के प्लेट सॉस वाली कटोरी सारी चीजे एकदम अच्छी तरह से अर्गनाइज हो जाती है जो देखने में भी अच्छी लगती है और आपको काम करते वक्त अगर कोई चीज चाहि कि यह माइक्रोवेब के ऊपर मैं कपड़ा रखती हूं क्योंकि दूलाती है जब मैं यूज करते हूं तो इसे हटा देती हूं आज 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 बगल में मैंने राइस कूकर रखा हुआ है मिक्सर इसको अल्रेडी रिव्यू दिया है मैंने अपनी चैनल पर आप चाहें तो चेक कर सकते हैं और ये गर्मी के दिनों के लिए मैं रखती हूं घड़ा जब दिन समाब तो चाहती हूं तो मैं इसको हटा देती हूं खत्यूब और यहां पर मैंने मसाले इस स्टेंड में लॉक जर में रखता हूं इससे बहुत सारे मसाले सेंड पर ही आ शायते हैं और यहां पर मैंने नाम भी लिख दिया हैंkaa कोई और आय Breaking मेरे किचन में अराम से खाना बना सकता है और यह है एक खिड़की जो खुलती नहीं है तो यहां पर मैंने कुछ इस तरह से इस्पैचुला, चमच, सीजर और ओयल रखा हुआ है, ओयल को मैंने ट्रे में रखा हुआ है, ट्रे में रखने के बाद मैंने इस पे टीसू पेपर लगा रखा है, जिससे जो एक्स्ट्रा तेल गिरता है वो टीसू पेपर सोक लेता और जब मुझे इसे क्लीन करना होता है, तो इस तरह से यह बहुत इजी हो जाता है, तो अभी मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, देख सकते हैं, मैंने इस तरह से टीसू पेपर लगाए हुए है, और यह है बालकनी का दरवाचा, एक छोटी सी ट्राइ बालकनी दी हुई है इसके साथ, और इस तरह है वास बेस इन एरिया, जहां पर मैं अपने बर्दन क्लीन करती हूँ, तो यह है पूरा किच्छन, जो मैंने आपको अपी दीखाया, तो आई होब कि आपको अगर अपने घर के आर्रेंजमेंट करनी हूँ, और खासकर जब आप रेंट के घर में रह रह रहे हूँ, तैंक यू, मिलते हैं नेक्स वीडियो में